तो बातचीत करते हैं हम S C and S T atrocities, ठीक है ना, एट्रोसिटीज एक्ट, ठीक है ना, S T S T act ही बोलते हैं नॉर्मली, 1989, ठीक है ना। तो ये बेसिकली एक्ट आपका यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं। 5 अध्याय, 23 धाराएँ और एक अनुसूचियों में डिवाइडेड है। तो 5 इसके चैप्टर हैं, 23 इसकी सेक्शन है और एक शेड्यूल है, एक अनुसूची है, ठीक है ना। तो पहले ही तो ये ध्यान में रखिएगा। SC ST Act जो है तो ये ध्यान रखिएगा कि कब ये लागू हुआ है। तो शुरुआत में देखोगे तो 30 जनवरी 1990 से कब लागू हुआ है, 30 जनवरी, अब चूंकि लागू वाली डेट ही आगे दिमाग में, तो 30 जनवरी 1990 से ये एक्ट आपका अप्लीकेबल है। पहले ये एक्ट जम्मू कश्मीर में इसका विस्तार नहीं था, लेकिन जम्मू कश्मीर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, ठीक है ना, जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम की एंट्री नंबर 98, ठीक है ना, तो यहाँ पर एंट्री नंबर 98 के तहत जम्मू कश्मीर शब्द को ओमिट कर दिया गया, विलोपित कर दिया गया। तो वर्तमान में इस एक्ट का जो विस्तार है, ठीक है ना, तो विस्तार संपूर्ण भारत में, ठीक है ना, तो संपूर्ण भारत में इसका विस्तार है 31 अक्टूबर 2019 से। लागू कब हुआ, इन्फोर्समेंट डेट तो अभी मैंने बताया कब है, 30 जनवरी 90, ठीक है ना। राष्ट्रपति की सहमति इसको कब मिली, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना कि राष्ट्रपति ने जो है तो राष्ट्रपति ने जो सहमति दी है कब है, 11 सितंबर 1989 को राष्ट्रपति की सहमत मिली। 1989 का जो है तो ये एक्ट नंबर 33 ऑफ 1989, तो उन्नीस सौ उन्नासी का, उन्नब्बे का, उन्नासी नहीं बोलते, उन्नब्बे, ठीक है ना, ठीक है ना, उन्नब्बे, नवासी बोलते हैं, हमारी इंदौर आकर के उन्नब्बे बोलने की आदत हो गई है ना, है ना, तो नवासी बोलते हैं, और यहाँ पे इंदौर आके नब-, उन्नब्बे बोलने की आदत हो गई। कहते सर वो वाले बच्चे जो तो जैसे हमारे जैसे चुम-, चुम्मालीस, यहाँ क्या बोलते हैं चुम्मालीस, हम क्या भैया हमारे तो चुम्मालीस मत बोलना, बहुत दौड़ा के मानेंगे। चौवालीस, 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 चौवालीस बोलते हैं ना, चौवालीस, यहाँ बोलते हैं चुम्मालीस, चुम्मालीस, है ना। <laughs> चलिए वापस आते हैं, है ना। तो ये चीजें यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। तो ये पर्टिकुलर एक शुरुआती इंट्रोडक्शन यहाँ पर प्रॉपरली कहता है। SC ST Act में अभी 2 अमेंडमेंट हुए हैं, हाल ही में बहुत ज्यादा अमेंडमेंट हुए थे 2015 में, ठीक है ना।
ये
2019 है क्या
ये जो जम्मू कश्मीर पुनर्गठन वाला।
ये? नहीं, देखो यहाँ पे देखो, वहां पर
और वो एंट्री नंबर नाइन्टी एट
हाँ एंट्री नंबर ना, वो क्रमांक 34 है। वो क्रमांक मतलब कि जम्मू कश्मीर रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो 2019 में है, 34 नंबर का एक्ट था वो। देखो आगे देखो ना, उसमें लिखा हुआ ना तालिका एक अनुक्रमांक 98 मिला है वो, तो वो जनरली ज्यादा पूछेगा, वो जम्मू कश्मीर का नहीं पूछेगा।
नीचे ये तीसरा।
इनके ही आप ये नंबर याद रखिएगा, वो कभी ओटी बन जाए तो उसमें बन सकता है, तो इसलिए मैं बार बार बताता हूँ। अब ये सभी हमने शुरुआती देख लिया। डेफिनेशन क्लॉज में आते हैं तो डेफिनेशन क्लॉज में ऐसी कोई कठिन डेफिनेशंस नहीं है, है ना। जैसे थोड़े थोड़े तो यहाँ पे आश्रित, ठीक है ना, आज वहां पे देखोगे तो सबसे पहले टू बी बी, तो टू बी बी में जो है तो बी बी में जो है तो क्या बोला है, आश्रित। अब देखो याद रखने के हिसाब से, वैसे तो बीबियां आश्रित नहीं होती हैं, बहुत खतरनाक होती, मतलब सॉरी, मतलब ऐसे मतलब बहुत ताकतवर होती हैं, खतरनाक बोल दिया पहले, माफ कीजिएगा, ऐसे हंसी मजाक में बोल रहा हूँ, है ना, है ना, क्या व्यक्तिगत अनुभव निकल जाता है ना चाहते हुए भी। चलिए वापस आते हैं। तो लेकिन फिर भी मान लीजिए कि आश्रित कौन होता है, बीबी, है ना। तो बीबी जनरली आश्रित होती है, जनरली, है ना, इन जनरल बातचीत कर रहा हूँ, कोई थोड़ा सा ज्यादा परेशान नहीं होएगा। तो इसलिए टू बी बी में उनको डिफाइन किया गया है। तो टू बी बी में किसको बताया गया है, डिपेंडेंट। तो डिपेंडेंट जनरली कौन होती है, इन जनरल बीबी होती हैं, पति पर डिपेंडेंट होती हैं, तो वो आश्रित बताया गया है, ऐसे याद रखिएगा। फिर उसके बाद टू ई सी, तो टू ई सी में जो है तो क्या बताया गया है, पीड़ित, है ना। टू ई सी में किसको बताया गया है, विक्टिम को बताया गया है। और टू ई डी में किसको बताया गया है, साक्षी, ठीक है ना। तो टू ई डी में किसको बताया गया है, साक्षी, यानी कि विटनेस को बताया गया है। तो ये तीन परिभाषाओं को इकट्ठा यहाँ पर ध्यान रखिएगा, काम की धाराएं हैं तीनों, कभी ओटी बन जाए तो ध्यान में रखिएगा। क्लियर कहानी। इसके बाद यहाँ पर अगला चीज देखिए, तो अगला चीज यहाँ पर टू ए में बताया गया है ए फॉर एट्रोसिटीज, ऐसे याद रखिएगा, ए फॉर एट्रोसिटीज यानी कि अत्याचार। तो ए फॉर अत्याचार, तो ए फॉर क्या है, अत्याचार, ठीक है ना। तो टू ए में, इसके बाद यहाँ पर टू ए में अत्याचार, टू बी, अब तो एक जैसे परिभाषा कर रहा हूं, तो to B C, to B C में जो है तो किसको बताया गया आपका, आर्थिक, आर्थिक बहिष्कार। टू बी सी में आर्थिक बहिष्कार बताया गया है। और इसके बाद जो है आपका इसमें देखेंगे तो यहाँ पर अगला जो बहिष्कार कौन सा बताया गया, सामाजिक बहिष्कार। तो देखोगे थोड़ा सा नीचे आओगे तो ईबी में सामाजिक बहिष्कार बताया गया, टू ईबी, टू ई बी में क्या बताया गया है, सामाजिक बहिष्कार, ठीक है ना। तो ये तीन परिभाषाओं का एक बंच ये हो गया आपका। फिर उसके बाद, इसके बाद पन्ने पलटाओगे तो अब देखो अनन्य विशेष न्यायालय, ये चीजें हाथ से मैला उठाना, अब ये थोड़ा बीच वाले जो चीजें हैं जो है तो इसके इस स्केवेंजर, तो मैनुअल स्केवेंजर हाथ से मैला उठाने वाले कर्मचारी टू बी एफ में बताया गया, इसको टिक लगा लो। ये काम का यहाँ पे क्लॉज है, ठीक है ना, जिसको मैं बता रहा हूँ वही काम का वही पढ़ लेना, बाकी सभी डेफिनेशन तो यहाँ पे टू बी एफ, तो यहाँ पर ये देख लो। फिर इसके बाद आगे देखो तो यहाँ पर अब अगला है आपका S T S C, S T S C. अब देखो एस टी एस सी का क्या अर्थ होगा, तो टू सी, तो टू सी में एस टी एस सी का जो है तो एस सी एस टी का तो वही अर्थ होगा जो भारतीय संविधान, क्योंकि मैंने संविधान के लेक्चर में ये बताया है कि एस सी और एस टी को आपका आर्टिकल 399, थोड़ी 366, 366 के जो है तो क्लॉज 24, 25 में डिफाइन किया गया है, तो वो यहाँ पर वही अर्थ माना जाएगा। विशेष न्यायालय मेरा मानना है आगे प्रश्न बनेगा, तो यहाँ पर विशेष न्यायालय में इतना ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखिएगा। अगली यहाँ पे अगला तो विशेष न्यायालय में यहाँ पे कोई भी उतने उलझने की जरूरत नहीं है। लास्ट डेफिनेशन क्लॉज में यदि आपको याद रखना है तो वो रखना है टू एफ, ठीक है ना। कौन सा रखना है, टू एफ। टू एफ ये कहता है कि इस संहिता में कोई भी शब्द यूज किए गए हैं लेकिन परिभाषित नहीं किए गए हैं, तो वो कहाँ से उठाओगे? देखो वहां पे लिखा है आईपीसी, सीआर एविडेंस और सीआरपीसी। बिल्कुल, तो जो परिभाषित नहीं किया गया है वो आईपीसी से, इंडियन एविडेंस एक्ट से और सीआरपीसी से उठा लीजिए जो परिभाषित नहीं किया गया है। तो ये कभी ओटी बन जाए कि संहिता में किसी पद को परिभाषित नहीं किया गया है तो उसका अर्थ कहाँ से उठाएंगे, तो आईपीसी, इंडियन एविडेंस एक्ट, मैंने आईसीए लिख दिया, इंडियन एविडेंस एक्ट और सीआरपीसी यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? तो अब बात को आगे बढ़ाते हैं। तो ये अध्याय आपका जो चैप्टर वन काम की बातें हैं। अब आते हैं अध्याय, अध्याय दो। अब अध्याय दो देखेंगे तो धारा तीन से नौ तक में आपका अध्याय दो बताता है। अब सबसे पहले अध्याय दो में धारा तीन बेसिकली अब अत्याचार के अपराध, इसका हेडिंग कहता है अत्याचार के अपराध। तो अत्याचार के अपराध की बातचीत करते हैं तो धारा तीन में सेक्शन जो है आपका तीन है, तो धारा तीन में यहां पर अत्याचार के 29, अब ये जो 29 अत्याचार हैं, कितने अत्याचार हैं, 29 टाइप्स ऑफ एट्रोसिटीज को यहां पर डिफाइन किया गया है। 29 प्रकार, प्रकार के अत्याचारों को यहाँ पर बताया गया, 29 प्रकार के अत्याचारों को डिफाइन किया गया है। अब इनको ऐसे मतलब पर्टिकुलरली देख सकते हो कि जैसे कि यहाँ पर ए बी सी, मतलब अब ये इतना करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मुझे नहीं लगता कि इसमें धारा तीन में प्रश्न कई बार बने हैं, लेकिन धारा तीन में दंड पे प्रश्न ज्यादा बने हैं, तो उस पर्टिकुलर पार्ट को हम ज्यादा देखेंगे। यहाँ पर मैं कहाँ पे मुझे संभावना लगती है कभी प्रश्न बन जाए तो उसको, तो शुरुआत में वही है कि कुछ कुछ गंदा खिलाने पर मजबूर करता है, उसके परिसर में मलमूत्र वगैरह छोड़ता है, ये सब चीजें, आरना घुमाएगा, मूछें हटाएगा, बलपूर्वक मुंडन करवाएगा, ठीक है ना, चेहरा पोतेगा, काली पोतेगा। ध्यान रखना यहाँ पर सबसे पहली चीज कि कोई भी अनरिजर्व यानी कि कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो एस टी एस सी का नहीं है, वो एस टी एस सी वाले व्यक्ति के साथ इन 29 प्रकार के कोई भी अत्याचार करता है उसके ऊपर ये धारा लागू होगी। लेकिन यदि कोई व्यक्ति एस टी एस सी का ही है और वो एस टी एस सी वाले के साथ कुछ करता है, मतलब इन, तो फिर उसके ऊपर ये काम, ये अधिनियम लागू नहीं होता है। तो ये अधिनियम किसके ऊपर, पहले तो ये बिल्कुल साफ साफ शुरुआत में ही कहता है कि कोई भी व्यक्ति जो अनुसूचित जाति जनजाति का सदस्य नहीं है, बिल्कुल साफ साफ देखो शुरुआत में कहता है not the being the member of S T S C, ठीक है ना, और वो एस टी एस सी के सदस्य के साथ ये उनतीस प्रकार का यहाँ पे अपराध करता है, तो ये धारा उसके उन्नीस उनतीस प्रकार का अत्याचार करता है, तो ये यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। जनरली उनतीस प्रकार को मैंने क्लासिफाइड कर रखा है थोड़ा सा अच्छे समझाने के लिए, पर यहाँ पे प्रश्न नहीं आता है इसलिए मैं बहुत क्लासिफिकेशन के चक्कर में अभी नहीं पढ़ूंगा। तो शुरुआत में देख लीजिए डी ई कोई तकलीफ नहीं है, सदोष यहाँ पे बेगार, सब बेगार मतलब किसी बधुआ मजदूर करवाना, ये सब चीजें, ठीक है ना, पूजा वगैरह करने से रोकना, देवदासी बनने पर मजबूर करना, मतदान एक धमकी देना कि भाई फलाने को ही मतदान देना नहीं करना, तो या ये भी धमकी देना कि तुम्हारी तरफ से कोई खड़ा नहीं होगा, इस प्रकार की चीजें यहाँ पे किया जाना। तो ये यहाँ पर चीजें प्रॉपरली बताई गई है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो बहुत परेशान करे। इसमें अगला देखो, धार्मिक मान्यता या अंधश्रद्धा पूर्ण कोई भी वस्तु है उसका जो है तो अपमान करना, ये सब चीजें यहाँ बताई गया। पूरी ये यहाँ पर एस टी एस सी मतलब कि महिला के साथ कोई भी अपराध करने का प्रयास करेगा सहमति के बिना, ठीक है ना, तो कोई भी यहाँ पर वो सब चीजें बताया गया है। और किसी भी एस टी एस सी द्वारा उपयोग में जाने वाले कोई जलाशय, स्थान, वो सब चीजों को दूषित करेगा, तो ये सभी चीजें यहाँ पर बातचीत करता है, ठीक है ना। किसी प्रकार से सामाजिक बहिष्कार करेगा, कब्रिस्तान शमशान का उपयोग करने से रोकेगा, मोटरसाइकिल में घोड़े पे चढ़ने से रोकथाम करेगा, ठीक है ना, ये सभी चीजें। हाँ, कुछ कुछ
एक
नहीं, इसमें मतलब ऐसा कोई ऐसा स्पेसिफिक पूछा नहीं है, जादू टोना डायन होने के लिए तो ये सब, तो इसमें ऐसा कोई पूछता नहीं है ऐसा स्पेसिफिक। इसमें केवल पूछता गया समझिएगा कि 29 प्रकार के अत्याचारों का दंड, 29 प्रकार के अत्याचारों का यहाँ पे दंड, तो ये जनरली यहाँ पे ऐसा नहीं पूछता है। एक आध दो ट्रिकी क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे आ, आ जाते हैं। इन सभी जगह देखो, जैसे कुछ धाराएं हैं, जैसे यहाँ पर आ, कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं कि जैसे एस टी एस सी को जो है तो लोक स्थान पे, देखो यहाँ पे लिखा है ना, जैसे आप देखो ध, हिंदी में ध लिखा होगा, इंग्लिश में देखो तो वहां पर जो है तो लिखा है टी, तो वहां पे लिखा हुआ है कि किसी भी एस टी एस सी लोक मतलब सॉरी वो टी के पहले एस एस, तो लोक स्थान में जाति के नाम पर, जाति के नाम पे गाली गलौज करना। एक आध बार इसमें ऐसा ओटी मैंने बनाए हैं एक उदाहरण के तौर पर, वो लिखा लोक स्थान पे, तो ऐसा कभी ओटी आ जाता है कि कोई व्यक्ति अपने घर के अंदर, घर के अंदर किसी एस टी एस सी को मान लो कोई गाली गलौज करता है, तो क्या ये धारा लागू होगी? तो अब यही है कि वहां पे लिखा है लोक स्थान पे, लोक दृष्टि में आने वाले किसी स्थान पर, कोई भी ऐसा स्थान है जो लोक दृष्टि, लोक दृष्टि का मतलब है जहां पर आम व्यक्ति आ जा सकते हैं या आम लोग वहां पे रहते हो, वो स्थान बोलता है। तो ऐसा पर अभी तक नहीं बना है, तो इसलिए अब इतना तो रिस्क लेना बनता है, नहीं तो ऐसे तो इनको 29 ऐसा। तो मुद्दे की बात समझो कि यहाँ पर ये 29 प्रकार के जो अत्याचार हैं, ठीक है ना, तो यहाँ पर 29 प्रकार के जो अत्याचार हैं, इन 29 प्रकार के अत्याचार में कोई भी अपराध करता है उसका दंड कितना है, छह महीने से बढ़ के फाइव ईयर तक हो सकता है, प्लस फाइन, ठीक है ना, प्लस जुर्माना यहाँ पर दंडनीय किया जाएगा। तो ये हो गया तुम्हारा धारा तीन का उपधारा एक, तो ये उपधारा एक इतनी बड़ी है। अब सेक्शन तीन का उपधारा दो, अब धारा तीन का उपधारा दो में बहुत सारे दंड यहाँ पे बोलते हैं, तो यहाँ पे बहुत सारे दंड है। तो वही पहला कहता है कोई एस टी एस सी का सदस्य नहीं, किसी एस टी एस सी सदस्य के खिलाफ। अब यहाँ पे कोई समझना मिथ्या, तो यहाँ पे पहला मैं पॉइंट वाइज समझा, तो पहला कि मिथ्या साक्ष्य गढ़ना या देना, जिससे फलस्वरूप क्या हो जाए, फलस्वरूप फल स्वरूप फलस्वरूप क्या हो जाएगा, एस एस सी एस टी को फांसी हो जाए, फांसी हो जाए, ठीक है ना, तो उस व्यक्ति को भी क्या हो जाएगा, डेथ सेंटेंस, ठीक है ना, मृत्यु दंड, तो उसको भी फलस्वरूप फांसी हो जाए तो उस व्यक्ति को भी क्या यहाँ पे सजा दिया जाएगा, फांसी की सजा दिया जाएगा। लेकिन केवल मिथ्या साक्ष्य गढ़ते हो फांसी, फांसी हो जाए, समझना, फांसी हो जाए तो, तो सजा क्या है, इम्प्रिजनमेंट ऑफ लाइफ, ऐसा लिखना है, फांसी हो जाए, फांसी हो जाए और फांसी की सजा का निष्पादन हो जाए तो फिर डेथ सेंटेंस। समझना आप, मिथ्या कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो एस टी एस सी का सदस्य नहीं है, एस टी एस सी के सदस्य के खिलाफ कोई भी मिथ्या साक्ष्य देता करता है, ये बिल्कुल कोई कठिन धारा नहीं है। आईपीसी, आईपीसी जो है तो याद होगी 194, आईपीसी की 194 धारा ही यही है, ठीक है ना। तो आप किसी भी ऐसे एस टी एस सी के खिलाफ मिथ्या साक्ष्य देते गढ़ते हो कि उस व्यक्ति को फांसी हो जाए, तो केवल मिथ्या साक्ष्य दिया गढ़ा है तो आजीवन कारावास, फलस्वरूप एस टी एस सी के सदस्य को फांसी हो गई तो फांसी यहाँ पर दी जाएगी, पहली धारा। दूसरा जो है तो यहाँ पर कि मिथ्या साक्ष्य देगा गढ़ेगा जिससे जो है तो सात वर्ष से अधिक का सजा मिल जाए, ठीक है ना, सात वर्ष या उससे अधिक का सजा मिल जाए, ठीक है ना। तो यहाँ पे मिथ्या साक्ष्य दिएगा या गढ़ेगा, दूसरा चीज यहाँ पे मिथ्या साक्ष्य देने गढ़े पहला है, फिर मिथ्या साक्ष्य देगा गढ़ेगा सात वर्ष या अधिक की सजा, ठीक है ना, सात वर्ष या अधिक की सजा एस टी एस सी के व्यक्ति को मिल जाए। तो यहाँ पर देखो कितनी सजा बोलता है, कारावास छह महीने से कम नहीं होगा, किंतु जो सात वर्ष तक हो और जुर्माना, ठीक है ना। तो सिक्स मंथ से बढ़ के सेवन ईयर प्लस फाइन, समझ में आ गया, ठीक है ना। तो ये मिथ्या साक्ष्य के संबंध में ये आपका पहला पॉइंट यहाँ पे ध्यान रखना, दो ओटी यहाँ पे बनने की संभावना है। फिर आते हैं अग्नि विस्फोट द्वारा रिष्टि, ठीक है ना। अब दूसरा है अग्नि विस्फोट द्वारा रिष्टि, तो अग्नि विस्फोट द्वारा मिसचीफ, अब अग्नि विस्फोट द्वारा यहाँ पर रिष्टि करता है। तो देखो पहला कि किसी संपत्ति को, किसी भी संपत्ति को नुकसान, तो यहाँ पर अब रिष्टि, तो यहाँ पर सामान्य संपत्ति, सामान्य संपत्ति, तो सामान्य संपत्ति को रिष्टि करता है, तो फिर ऐसी कंडीशन में देखो वहां पर छह महीने से कम नहीं किंतु सात वर्ष और जुर्माना, तो छह महीने बढ़ के सेवन ईयर प्लस फाइन। लेकिन यहाँ पर अब देखो दूसरा यहाँ पर है कि घर, घर देखो तीन चीजें वहां पे कहता है दूसरा पार्ट में, घर, ठीक है ना, पूजा स्थान या स्थान, तो यहाँ पे घर, घर, दुकान या मंदिर, ऐसे याद रखना। तो घर, दुकान या मंदिर को रिष्टि करेगा, सिंपल सी बात है, गंभीरता बढ़ जाती है, आजीवन कारावास और जुर्माना। क्या है, imprisonment of life plus fine. तो रिष्टि करता है अग्नि विस्फोट द्वारा सामान्य संपत्ति की रिष्टि करता है छह महीने से सात वर्ष, और घर, दुकान या मंदिर की रिष्टि करता है तो आजीवन कारावास और साथ में जो है तो जुर्माना यहाँ पर दिया जाएगा। ये हो गया तुम्हारा रिष्टि वाला, समझ में आ रहा है? ऐसे ही याद करना, इससे ज्यादा मत उलझने का प्रयास करना। आईपीसी के तहत दस वर्ष या अधिक के कारावास कोई भी जानबूझ कर करेगा, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे तीसरा है, यहाँ पर आईपीसी के तहत, ठीक है ना, दस टेन ईयर या अधिक से दंडनीय दंडनीय अपराध अपराध करना है ना, कोई भी मतलब अनरिजर्व कैटेगरी का व्यक्ति, मतलब कि एस टी एस सी का व्यक्ति नहीं है, वो एस टी एस सी वाले व्यक्ति के साथ जो है तो यहाँ पर ऐसा कोई अपराध करता है तो सजा देखो कितनी है वहां पे, आजीवन कारावास और जुर्माना। कितनी सजा है? Imprisonment of life plus fine, आजीवन कारावास और जुर्माना, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर काम की चीजें आपका कहता है जहां पे ओटी बनता है। इसके बाद ओटी बनता है, सबसे नीचे आ जाओ तो सबसे नीचे चौथा पॉइंट याद रखना, कोई पब्लिक सर्वेंट है, पब्लिक सर्वेंट द्वारा, पब्लिक सर्वेंट द्वारा अब धारा के तहत अपराध, पब्लिक सर्वेंट द्वारा द्वारा धारा के तहत अपराध, ठीक है ना, पब्लिक सर्वेंट द्वारा धारा के तहत के तहत अपराध, अपराध पर, तो अपराध पर देखो न्यूनतम सजा कितनी होगी, एक वर्ष, और अधिकतम, तो यहाँ पे अपराध पर जो है तो न्यूनतम सजा कितनी होगी, न्यूनतम सजा एक वर्ष होगी। यही काम का चीज है। तो यदि कोई भी पब्लिक सर्वेंट कोई अपराध करता है उसको न्यूनतम सजा, जैसे एक सामान्य व्यक्ति अपराध करता है तो न्यूनतम सजा कितनी, छह महीने कई जगह, लेकिन वो पब्लिक सर्वेंट यदि अपराध करता है तो न्यूनतम सजा कितनी होगी, एक वर्ष होगी। बाकी अधिकतम सजा उस पर्टिकुलर अपराध के लिए जो सजा बताई गई है वहां तक हो सकती है। ये कहता है आपका सेक्शन थ्री। बस इससे ज्यादा सेक्शन थ्री में सजा हो जा मत याद रखना। आगे बढ़ते हैं, अब सीधे आ जाओ सेक्शन जो है तो फोर, धारा चार। धारा चार में भी जो है तो सजा है कि लोक सेवक द्वारा कर्तव्य उपेक्षा पर दंड, पब्लिक सर्वेंट द्वारा कर्तव्य उपेक्षा पर, कोई लोक सेवक है उसको जानकारी मिली कि कोई एस टी एस सी के खिलाफ अपराध हो रहा है, तो कायदा है, मतलब कानून के हिसाब से उसको चाहिए जाए रोके, पर वो नहीं करता है तो दंड कितना है, छह महीने से कम नहीं होगी, जो बढ़ के कितनी हो जाएगी, एक वर्ष तक की हो सकेगी, वन ईयर तक की हो सकेगी, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, छह महीने से एक वर्ष तक की हो सकेगी, ये चीज यहाँ पे कहता है। कर्तव्य उपेक्षा में वही है कि एफ आई आर नहीं लिखता है, तुरंत जो है तो कार्रवाई नहीं करता है, और साठ दिन में आरोप पत्र फाइल नहीं करता है। तो यहाँ पर एक ओटी कभी बन जाए तो लोक सेवक के सबसे प्रमुख कर्तव्य क्या है कि एस टी एस सी के मामलों में तो कर्तव्य क्या है, तो कर्तव्य ऐसा गोला लगा करके एस सी एस टी के मामलों में एफ आई आर, ठीक है ना, अन्वेषण कर साठ दिनों में जो है तो पुलिस रिपोर्ट पेश करना, ठीक है ना, पेश करना, बस इतना लिख लो। तो एस टी एस सी के मामले में एफ आई आर दर्ज करेगा, इन्वेस्टिगेशन करेगा और साठ दिनों में, सिक्सटीन डेज में क्या करेगा, charge sheet, police report, charge sheet, आरोप पत्र वहां पे लिखा है, क्या करेगा, फाइल करेगा। लेकिन यहां पर ऐसा यदि नहीं करता है तो ये पर्टिकुलर धारा यहाँ पे काम करती है, ध्यान में रखिएगा प्रॉपर तरीके से, ये धारा आपका चार कहता है, ठीक है ना। अब इसके बाद दंड की जो धारा है, चूंकि दंड की धाराओं को यदि आप लोग इकट्ठा करना चाहते हो तो दंड की धारा एक और है, तो सेक्शन फाइव, सेक्शन फाइव का केवल वहां पे कहता है वर्धित दंड, वर्धित दंड, वर्धित दंड यानी कि इनहेंस पनिशमेंट, वर्धित दंड तो इसका मतलब होता है पहली बार यदि कोई अपराध करके दूसरी बार, है ना, कोई व्यक्ति, तो कोई व्यक्ति, कोई, कोई व्यक्ति, अब ध्यान रखना, कोई व्यक्ति पश्चात, कोई व्यक्ति द्वारा पश्चात वर्ती अपराध, यानी दूसरी बार अपराध किया गया है, तो न्यूनतम सजा कितनी होगा, न्यूनतम सजा कितनी होगी, अरे बताओ, एक वर्ष, ठीक है ना। तो न्यूनतम सजा एक वर्ष होगी और अधिकतम उस अपराध के लिए उपबंधित दंड तक हो सकती है। तो ये ध्यान रखना, दो जगह न्यूनतम सजा की बातचीत करता है और दोनों ओटी का लिए, ओटी के लिए पर्याप्त प्रश्न बनते हैं। पहला है आपका वही धारा तीन में कि लोक सेवक धारा तीन का अपराध करता है तो उसको न्यूनतम सजा मिलेगी एक साल, और पश्चात कोई, कोई भी व्यक्ति, एनी पर्सन दोबारा इस धारा, इन, इस अधिनियम के तहत अपराध करता है तो फिर ऐसे कंडीशन में उसके लिए न्यूनतम सजा कितनी दी जाएगी, एक वर्ष यहाँ पर दी जाएगी, अधिकतम उस अपराध के लिए उपबंधित दंड तक यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो ये धारा पांच, सॉरी धारा चार के बाद जो, हाँ बिल्कुल धारा पांच हो गया। अब इसके बाद दंड की ही बातचीत यदि हम करते हैं तो एक धारा प्रॉपरली यहीं पे साथ में लिख लो, धारा तेरह, ठीक है ना, धारा तेरह। तो धारा तेरह वहां पे केवल अभी इतना लिख लेना कि धारा दस का पालन नहीं करना, ठीक है ना, धारा दस का पालन कोई नहीं करता है। अब धारा दस में क्या है पढ़ाऊंगा, चिंता मत करना। धारा दस का पालन नहीं करता है तो कारावास कितना है, देखो एक वर्ष और जुर्माना, ठीक है ना, तो वन ईयर प्लस फाइन। तो धारा दस का पालन नहीं करने पर कारावास एक वर्ष और जुर्माना। तो जितनी भी दंड की बातचीत थी वो मैंने सभी आपको यहाँ पे बता दी, ठीक है ना, इकट्ठा साथ में। अब आगे बढ़ते हैं तो धारा सात में आए तो कुछ नहीं करना, सात में क्या लिखा है, संपत्ति का समपहरण, ठीक है ना। तो ये जितनी भी दंड की धाराएं हैं सब मैंने बता दी। अब आते हैं सेक्शन जो है तो सेक्शन सेवन। तो सेक्शन सेवन में क्या कहता है, संपत्ति का समपहरण, ठीक है ना, यानी कि फॉरफीचर ऑफ प्रॉपर्टी, ठीक है, संपत्ति का समपहरण यानी कि दोषित व्यक्ति है तो उसकी संपत्ति सभी समर्पित हो जाएगी, और किसकी हो जाएगी, सरकार को। जंगम या स्थावर संपत्ति किसकी, किसको समर्पित हो जाएगी, यहाँ पे शब्द क्या यूज किया है, सरकार, ना तो केंद्र सरकार ना तो राज्य सरकार, क्या लिखा है, <coughs> सॉरी I am sorry, सरकार, तो सरकार को समर्पित हो जाएगी, ये चीज यहाँ पे कहता है। बाद में उपधारा दो में कहता है कि विचारण के दौरान संपत्ति कुर्की भी हो सकती है, तो संपत्ति का समपहरण, तो यहाँ पे ऐसा देख लेना कि दोष सिद्धि के बाद, तो दोष सिद्धि के बाद क्या होगा, समपहरण होगा, और विचारण के विचारण के दौरान, ठीक है ना, दौरान, तो विचारण के दौरान क्या होगा, कुर्की, ठीक है ना। तो ऐसे याद रखना। तो भले हेडिंग समर्पण लिखा है, लेकिन दोष सिद्ध के बाद सरकार को समर्पित हो जाएगी, लेकिन विचारण के दौरान जो है तो ऐसा लगता है किसी की संपत्ति जंगम स्थावर संपत्ति, संपत्ति जहां भी आ जाए तो संपत्ति यहाँ पर देखो साफ साफ लिखा है जंगम या स्थावर संपत्ति, इंग्लिश में आपका मूवेबल और इनमूवेबल प्रॉपर्टी। तो जंगम या स्थावर संपत्ति को दोष सिद्ध के बाद न्यायालय समर्पण का भी आदेश कर सकता है, लिखित रूप में आदेश देगा आप, ठीक है, दोष सिद्ध के बाद लिखित रूप में ही आदेश देगा, कोई बड़ी चीज नहीं है। और यदि लगता है कि विचारण के दौरान विशेष न्यायालय आदेश दे सकता है कुर्की का भी, यहाँ पर धारा सात कहता है। धारा आठ, धारा आठ उपधारणा, ठीक है ना। अब आते हैं सेक्शन एट में क्या कहता है, उपधारणा, प्रेजम्पशन। तो देखो उपधारणा किसके बारे में, कि अभियुक्त उपधारणा करेगा अपराध के दुष्प्रेरण के बारे में, ठीक है ना, अपराध के दुष्प्रेरण के बारे में। तो पहली बात तो कहता है उपधारणा यहाँ पे तीन प्रकार की कहता है, अपराध के दुष्प्रेरण के बारे में, दूसरा विद्यमान विवाद यानी कि वही के अपराध किया गया है, साबित हो जाता है कि भूमि के विषय में किया गया, उपधारणा की जाएगी, तो सामान्य उद्देश्य के बारे में और पीड़ित की पहचान के बारे में। तीन उपधारणा लिखा है, तीन उपधारणा यहाँ पे ध्यान रखना। पहला जो है तो क्या कहता है, देखो आपका दुष्प्रेरण के बारे में, ठीक है ना, दुष्प्रेरण की उपधारणा। दूसरा जो दूसरा जो कहता है सामान्य, सामान्य आशय की, आशय की, और तीसरा जो है तो पहचान की, पहचान की, ठीक है ना।
जाति की पहचान।
मतलब जनरली आप ये देखो गांव वगैरह में ऐसे होते, छोटे गांव वगैरह में होते हैं, तो गांव वगैरह में व्यक्ति एक दूसरे को जानता है। आप ये नहीं कह सकते हमको तो पता ही नहीं था कि ये इस पर्टिकुलर जाति का व्यक्ति को हम नहीं करते, तो ऐसा नहीं होता। गांव में एवरेज ये मान के चला जाता है कि आपको पता था कि कौन किस कुटुंब का सदस्य है, किस परिवार का सदस्य है, कौन किस जाति का सदस्य है, क्योंकि भाई साहब गांव में जाति प्रथा काफी बड़े स्तर पर चलती है, ध्यान में रखिएगा। हमारे एरिया में तो पता ही है, स्टेज स्टेज लेवल चलता है, है ना। चलिए, तो ये यहाँ पे ध्यान में रखिए। धारा नौ शक्ति प्रदाय किया जाना, मुझे इतनी कोई काम की धारा नहीं लगती है, पढ़ो छोड़ो तो चल जाएगा। अब आते हैं, ये हो गया अध्याय दो काम का। अब आते हैं अध्याय तीन। अध्याय तीन, अध्याय तीन में है निष्कासन। किसका निष्कासन करेंगे? अरे भैया कोई व्यक्ति है जो ऐसे ही बिल्कुल इसी प्रवृत्ति का हो कि भैया मुझे तो एस टी एस सी वालों व्यक्ति के साथ जो है तो अच्छे से व्यवहार ही नहीं करना है, तो ऐसे व्यक्ति को उस एरिया से क्या कर दो, निष्कासित कर दो, बाहर निकाल दो। ये है अध्याय तीन। तो धारा दस क्या कहता है, धारा दस, तो धारा दस, तो धारा दस देखो वहां पर क्या लिखा हुआ है कि विशेष न्यायालय को परिवाद या पुलिस रिपोर्ट पर समाधान। तो यहाँ पर पहला क्या कहता है कि विशेष न्यायालय, तो विशेष न्यायालय को जो है तो किस पर, परिवाद या पुलिस रिपोर्ट पर क्या हो जाता है, समाधान। क्या समाधान परिवाद पुलिस रिपोर्ट पर हो जाता है कि कोई भी व्यक्ति है, ठीक है ना, किसी भी क्षेत्र में संविधान के आर्टिकल 244 या धारा 21 की उपधारा 2 7 के उपबंध पहचान के क्षेत्र में, ठीक है ना, तो कोई ऐसा क्षेत्र है जहां पर 200 आर्टिकल 244 के तहत कोई विशेष क्षेत्र और अनुसूचित क्षेत्र है, तो यहाँ पर समाधान किसी, किसी क्या कहता है, अन, किसी अनुसूचित सूचित क्षेत्र में, अनुसूचित क्षेत्र मतलब आर्टिकल 244 के तहत या धारा जो है तो 21 क्लॉज कौन सा है, 21 क्लॉज आपका जो है तो 2 सब क्लॉज 7, 21 क्लॉज 2 सब क्लॉज जो है तो आपका 7 के तहत कोई भी क्षेत्र हो, कैसा क्षेत्र हो, अधिसूचित क्षेत्र हो, उस क्षेत्र में कोई भी व्यक्ति क्या कर सकता है कि कोई भी ऐसा अपराध कर सकता है इस अधिनियम के तहत, तो फिर लिखित आदेश द्वारा उसको, ठीक है ना, तो समाधान की अधिसूचित क्षेत्र में अपराध कर सकता है तो, तो यहां पर लिखित आदेश द्वारा कितने वर्ष के लिए, 3 वर्ष के लिए क्या कर सकता है, निष्कासन कर सकता है। भाई साहब निकलो बाहर इस एरिया से, क्योंकि तुम इस एरिया में रहोगे तो तुम जबरदस्ती किसी एस टी एस सी के खिलाफ कोई अपराध करोगे। तो यहाँ पर निष्कासन दे दिया। अब यहाँ पर विशेष, यहाँ पे ये हो गया निष्कासन हो दे दिया। अब मान लो कि ये निष्कासन आदेश दुखी व्यक्ति, ठीक है ना, आदेश से, आदेश से दुखी व्यक्ति कितने दिन के अंदर, 30 दिन के अंदर, ठीक है ना, 30 दिन के अंदर क्या कर सकता है, आदेश को, को जो है तो क्या कर सकता है, चैलेंज। 30 दिन के अंदर जो है तो आदेश को, आदेश को चैलेंज कर सकता है, ठीक है ना, चैलेंज कर सकना है ना, चैलेंज कर सकता है, नहीं साहब मैं ऐसा व्यक्ति नहीं हूं, तो यदि चैलेंज कर देता है तो न्यायालय उस आदेश में चेंजेस वगैरह कर सकता है, ये चीज कहता है यहाँ पर, ठीक है ना, और कुछ भी नहीं है। तो 30 दिन में आदेश चैलेंज कर दीजिए। फिर धारा 11 है। अब धारा 11 में ये बोल दिया गया कि भैया अब आदेश आपके खिलाफ निष्कासन आदेश निकल गया है तो भैया एरिया से बाहर निकल जाओ। धारा 11 इतना कोई लिखने वाली बात नहीं है, एरिया से बाहर निकल जाओ। लेकिन मान लो आपको 3 साल के लिए बाहर कर दिया, पर आप कहते हो साहब हमारे घर में शादी है आने दीजिए, तो ठीक है भैया, यदि आपको लग, यदि आप परमिशन मांगिए विशेष न्यायालय से कि भैया शादी है घर में, तो आप विशेष न्यायालय परमिट कर देता है तो टेम्परेरी टाइम के लिए आ सकते हो, लेकिन जिस पर्पस के लिए आओगे उसमें पार्टिसिपेट करोगे वापस चले जाओगे। लेकिन ध्यान रखना कि ये टेम्परेरी जो आपको वापसी का आदेश दिया गया है, यदि लगता है कि भैया आपने आप परमिशन तो वापसी का लिया लेकिन आपका उद्देश्य कोई अपराध करने का है, तो कभी भी ऐसे आदेश को रिवोक किया जा सकता है, वापस लिया जा सकता है, ये चीज यहाँ पे कहता है। और मान लीजिए या तो आपने निष्कासन आदेश का पालन नहीं किया, आपको निष्कासित कर दिया, फिर भी आप नहीं मान रहे हो, यहीं पे हो, इसी अधिसूचित एरिया में हो, या फिर टेम्परेरी आदेश का भी आपने उल्लंघन किया है, तो आपको विदाउट वारंट अरेस्ट कर लिया जाएगा, ये कहता है धारा 11। धारा 11, तो धारा 11 में जो है तो यहाँ पर इतना कोई दिक्कत नहीं है। धारा 11 जो है तो यहाँ पे ऐसा थोड़ी थोड़ी बातचीत ध्यान रखना। मेन मुद्दे की बात जो है तो गिरफ्तारी, ऐसे देखो ऐसे किसी धारा के ना ठीक याद करना, तो गिरफ्तारी, ठीक है ना, तो आदेश की अवज्ञा पर गिरफ्तारी, तो पहली बात यहाँ पे ऐसे रखना कि आदेश, आदेश की अवज्ञा पर गिरफ्तारी, या दूसरा जो है तो यहाँ पे क्या यहाँ पे ध्यान रखना है कि अस्थाई, अस्थाई वापसी, बस ऐसा याद रहेगा। तो गिरफ्तारी और अस्थाई वापसी यहाँ पर ये ध्यान में रखना, अस्थाई वापसी का आदेश, अस्थाई वापसी का आदेश। तो अस्थाई वापसी का आदेश कौन देता है? विशेष न्यायालय, ठीक है ना, ये बस ध्यान रखना। अब धारा 11 के बाद अगली धारा आते हैं धारा 12। धारा 12, धारा 12 में भी ओटी बनने की संभावना है। तो धारा 12 देखो क्या कहता है कि अब धारा 10 के तहत विशेष आदेश दिया गया है तो पुलिस अधिकारी माप या फोटो लेने का अधिकार रखता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर पुलिस ऑफिसर द्वारा माप या फोटो लेने का अधिकार, ठीक है ना, पुलिस ऑफिसर माप या फोटो लेने का अधिकारी है। और मान लीजिए कि आप या माप या फोटो देने से इनकार करने पर, ठीक है ना, इनकार पर आईपीसी एक सौ, आईपीसी की धारा 180 की कार्यवाही, तो आईपीसी की धारा 180 का जो है तो वही आरोप लगाया जा सकता है। यहाँ पे ध्यान है, आईपीसी के, के तहत अपराध, सॉरी 186 है ना, आईपीसी धारा 186
एक सौ हाँ वन एटी सिक्स।
तहत अपराध, सॉरी हाँ मेरे दिमाग में 180 आ गया था, है ना, तो 186 के तहत अपराध, तो 186, तो 186 वही कहता है कि एक तरह से ये क्या है कि आप लोक सेवक बाध्यता पहुंचा रहे हो, ठीक है ना, ऑब्लिगेशन कर रहे हो, ये चीज है और कुछ नहीं, 186 के तहत। और धारा 13 मैंने बता ही दिया है ना, धारा 13 मैंने बता दिया कि धारा 10 का आदेश दिया गया है कि बाहर निकलोगे, निष्कासन आदेश दिया गया है, आप पालन नहीं करते हो तो ऐसी कंडीशन में 1 साल का कारावास और जुर्माना, ठीक है ना। तो ये हो गया तुम्हारा जो है तो कौन सा चैप्टर, अध्याय 3। अब आते हैं अध्याय 4।
अब अध्याय चार देखो, समझना, विशेष न्यायालय और अनन्य विशेष न्यायालय। अध्याय चार में दो चीजें यहाँ पे कहता है, विशेष न्यायालय या अनन्य विशेष न्यायालय। ऐसा कोई कठिन चीज नहीं है। तो यहाँ पे देखो क्या कहता है कि विशेष न्यायालय, तो जहां पर शीघ्र विचारण ज्यादा मामले, ऐसे याद रखना, ठीक है ना। तो यहाँ पर राज्य सरकार हाई कोर्ट के मुख्य न्यायमूर्ति की सहमति से, ऐसा ध्यान रखना। स्टेट, ये पहले अध्याय चार में यहाँ पर धारा जो है तो चौदह, चौदह ए, पंद्रह, तीन ही धारा यहाँ पे कहता है। तो धारा चौदह क्या कहता है, स्टेट गवर्नमेंट द्वारा हाई कोर्ट के, स्टेट गवर्नमेंट द्वारा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायमूर्ति, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की सहमति पर, सहमति पर, अब ऐसा दो पार्ट बना लेना, ठीक है ना। सहमति पर, सहमति पर शीघ्र विचारण प्लस ज्यादा मामले, जहां पे शीघ्र विचारण भी करना है और ज्यादा मामले हैं वहां पर अनन्य विशेष न्यायालय की नियुक्ति करेगी। और जहां पर शीघ्र विचारण कम मामले हैं, दोनों शीघ्र विचारण दोनों जगह, विचारण प्लस कम मामले, वहां पर किसकी नियुक्ति करेगी, विशेष न्यायालय की नियुक्ति, ठीक है ना। तो विशेष न्यायालय, तो जहां पर शीघ्र विचारण करना है, ज्यादा मामले हैं, वहां पर अनन्य विशेष न्यायालय, और जहां पे कम मामले हैं वहां पर कह सकते हो कि आपका विशेष न्यायालय यहाँ पर बातचीत करता है। तो विशेष न्यायालय जनरली जो है तो यहाँ पे सेशन न्यायालय को, तो विशेष न्यायालय किसको बनाएगा यहाँ पर, कोर्ट ऑफ सेशन को, ठीक है ना। तो विशेष न्यायालय किसको बनाएगा, कोर्ट ऑफ सेशन को। और जनरली अनन्य विशेष न्यायालय जो है तो ये भी court of additional court of session या सेशन कोर्ट की ही, सेशन जज उसी मतलब सेशन जज तो एक ही रहता है, सॉरी, तो एडिशनल कोर्ट ऑफ सेशन को वहां पर स्पेसिफिक यहाँ पे अपॉइंट करेगी, इतनी सी बातचीत है, ठीक है ना। इसके बाद जो अगली काम की चीज है तो यहाँ पर आ, मतलब राज्य सरकार का प्रयास रहेगा कि इतने न्यायालय हो कि सभी एस टी एस सी के मामले कितने समय में निपट जाएं, दो माह में, ठीक है ना। तो सरकार इतने न्यायालयों की नियुक्ति करेगी कि दो माह, ठीक है ना, दो माह, दो माह में मामले निपट जाएं। तो इतने न्यायालयों की नियुक्ति करेगी कौन, आपका सरकार, यानी कि राज्य सरकार, ठीक है ना, स्टेट गवर्नमेंट द्वारा इतने न्यायालय मामले बनाए जाएंगे कि दो महीने में एस टी एस सी संबंधी मामले निपट जाएं, इस बात का ध्यान राज्य सरकार करेगी। और ये तो ये ध्यान रखना, चौदह क्लॉज टू जो है तो ऐसा लिख लेना, राज्य सरकार का कर्तव्य, ठीक है ना। तो दो महीने में ये मामले निपट जाएं तो ये राज्य सरकार का कर्तव्य है। अब न्यायालयों के सामने मामले गए हैं तो इनका कर्तव्य क्या बोलता है कि न्यायालय भी आरोप पत्र फाइल किए जाने की तारीख से दो महीने के अंदर, ठीक है ना। तो ये राज्य सरकार का कर्तव्य, ये राज्य सरकार का कर्तव्य का कर्तव्य है। और साथ में यहाँ पर कि न्यायालय कर्तव्य, न्यायालय का कर्तव्य क्या है यहाँ पर, न्यायालय का कि आरोप, आरोप पत्र, ठीक है ना, फाइल की तारीख से दो माह, ठीक है ना, दो माह में मामले निपटाना। तो ये दो महीने में मामलों को निपटाने का पूरा प्रयास करेगा, ये ध्यान में रखिएगा। क्लियर कहानी? तो ये हो गया आपका सेक्शन जो है कौन सा, फोर्टीन। अब आते हैं धारा पंद्रह, चौदह ए, चौदह ए। अब ठीक है, ये यहाँ पे वही की धारा, धारा चौदह में स्थापित न्यायालयों के मामलों की अपील, ठीक है ना, तो अनन्य न्यायालय, विशेष न्यायालय जो स्थापित है, इनकी अपील। तो यहाँ पे तथ्य या विधि के प्रश्न पर, तथ्य या विधि के प्रश्न पर कितने दिन के अंदर, नब्बे दिन के अंदर, नब्बे दिन के अंदर हाई कोर्ट में, ठीक है ना, अपील नब्बे दिन में कहाँ पे करेंगे, हाई कोर्ट में करेंगे। बाद में यहाँ पर ध्यान रखना कि अपील की अधिकतम सीमा, ठीक है ना, तो अधिकतम जो सीमा है अपील के लिए वो एक सौ अस्सी दिन तक भी हो सकती है विशेष कारण के साथ, ठीक है ना, विशेष कारण, विशेष कारण। तो विशेष कारण इन राइटिंग यदि आप देते हो तो अपील की अधिकतम सीमा कितनी हो सकती है, एक सौ अस्सी दिन हो सकती है, ठीक है ना। ये हो गया। तो धारा चौदह में स्थापित न्यायालयों के मामले की अपील, ठीक है ना, तथ्य या विधि के प्रश्न पर, तथ्य या विधि के प्रश्न पर कहाँ पे कर लेंगे, नब्बे दिन के अंदर सामान्यतः हाई कोर्ट में, बाकी विशेष कारणों पर एक सौ अस्सी दिन में भी हाई कोर्ट अपील को क्या कर सकता है, ग्रहण कर सकता है। और हाई कोर्ट द्वारा तीन माह के अंदर, ठीक है ना, तीन माह के अंदर अपील का निपटारा करना, अपील का निपटारा करना। तो हाई कोर्ट यहाँ पे कितने समय के अपील अंदर अपील का निपटारा करेगा, तीन महीने के अंदर अपील का निपटारा करेगा। तो ये हो गया आपका धारा चौदह है। अब धारा जो है तो पंद्रह क्या कहता है, अब देखो सिंपल सी बात है कि विशेष न्यायालय है तो विशेष न्यायालय में कार्यवाहियों का संचालन करने के लिए क्या बनाया जाएगा, पीपी, लोक अभियोजक, ठीक है ना। तो एसटी स्टेट गवर्नमेंट द्वारा जो है तो पब्लिक, ठीक है ना, स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर की नियुक्ति है। यहाँ पर पहली चीज यहाँ पे जो कहता है राज्य सरकार द्वारा नियुक्ति, और दूसरी आप देखो स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर है तो जनरली हम सीआरपीसी पढ़ते हैं तो विशेष पब्लिक प्रोसिक्यूटर 10 साल बोला, लेकिन यहाँ पे कितना अनुभव चाहिए, 7 वर्ष का अनुभव चाहिए भैया, ये काम की चीज है, ध्यान में रखिएगा, 7 वर्ष का अनुभव। अब दोनों के लिए अनन्य विशेष न्यायालय, विशेष न्यायालय दोनों के लिए है, तो उसको अब इतना इतना यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। बैरेट में देखिए अध्याय चार ए, पीड़ित और साक्षियों के अधिकार। अब देखो यहाँ पे 12 प्रकार के, 15 ए, ये थोड़ा सा ये अमेंडमेंट करके 2016 में जोड़ा गया था, इसमें अंदर ओटी ओटी नहीं बनेगा, इसमें केवल इसके हेडिंग में ओटी बनेगा। किस अध्याय में पीड़ित और साक्षियों को अधिकार दिए गए, तो ऐसे ओटी बन सकता है, किस अध्याय में पीड़ित साक्षियों को अधिकार दिए गए, अध्याय 4, या पूछ सकता है किस धारा में पीड़ित साक्षियों को अधिकार दिया गया है, तो धारा कौन सा है, 15 ए, तो इसका ऐसे देना। कितने प्रकार के अधिकार हैं, तो 12 प्रकार के अधिकार यहाँ पे बताए गए हैं, और कुछ भी ऐसा नहीं है जिसमें बहुत आपको उलझना है, पन्ने पलटाइए आगे बढ़ जाइए, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका अध्याय चार ए। अब आते हैं अध्याय 5। अब अध्याय 5 जो प्रकरण मिसलेनियस, तो धारा 16 है। अब धारा 16 भाई साहब इसमें ओटी बनता है सामूहिक, सामूहिक जुर्माना। तो सामूहिक जुर्माना लगाने के लिए धारा 16 यहाँ पे बातचीत करता है। स्टेट गवर्नमेंट, राज्य सरकार द्वारा सामूहिक जुर्माना अधिरोपित किया जा सकता है। यहाँ पे मजेदार बात यह है कि सिविल अधिकार, सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट की धारा 10 ए के तहत, ठीक है ना, सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट के धारा 10 ए, सिविल अधिकार संरक्षण एक्ट के धारा 10 ए, 10 ए, 10 ए, 10 ए के तहत यहाँ पर सामूहिक जुर्माना लगा सकता है। ये धारा 16 है, ठीक है ना, civil right protection act section 10 A है ना, ये ध्यान रखिएगा। तो ये उसके तहत जुर्माना लगा सकता है। धारा 17, देखो धारा 17 कहता है निवारक कार्यवाही, यानी कि प्रयास ये किया जाएगा कि एसटी एससी के संबंध में कोई माहौल खराब हो इसके पहले ही रोका जाएगा। माहौल खराब होने से ऐसा उसको कहीं इल्तला मिलती है, किसको, चार लोग, कौन लोग यहाँ पे रोकने का प्रयास करेंगे, चार लोग। तो डीएम, एसडीएम, ठीक है ना, एसडीएम, और यहाँ पे अगला other executive magistrate, other executive magistrate, और चौथा है police officer not the below rank of D, DSP, ठीक है ना, डीएसपी या उसके ऊपर का, ठीक है ना, डीएसपी या उसके ऊपर का पुलिस ऑफिसर द्वारा निवारक कार्यवाही करना। निवारक कार्यवाही का मतलब कि इनको जानकारी मिलती है कि इनके क्षेत्र में कोई एस टी एस सी के व्यक्ति के साथ अपराध करने की तैयारी कर रहा है या अपराध कर रहा है, संभावना है, और उस क्षेत्र को अत्याचारग्रस्त, ठीक है ना, क्षेत्र घोषित कर दिया है, उसके बावजूद भी जो है तो ऐसा लगता है कि वहां पे रोकथाम करने की आवश्यकता है, तो फिर ऐसी कंडीशन में इस धारा इस धारा के तहत कार्रवाई कर सकते हैं, ठीक है ना। और संहिता की यहाँ पे देखो साफ साफ लिखा है, चूंकि ये कैसी कार्रवाई है, निवारणात्मक प्रिवेंटिव एक्शन है, इसलिए देखो वहां पे लिखा है कि आठ, दस और ग्यारह के तहत। तो सीआरपीसी हमने पढ़ रखा है, आठ, दस, ग्यारह में प्रिवेंटिव एक्शन होता है, निवारण, अपराध होने के पहले अपराध को रोक दो, है ना। तो ये है आपका सेक्शन सेवनटीन। धारा अठारह, ये भी धारा काम की है, सीआरपीसी की धारा जो है तो चार सौ अड़तीस लागू नहीं यदि अपराधी अठारह वर्ष से अधिक का, यदि अपराधी क्या है, नहीं नहीं ये ये मैंने सॉरी ये मैं ये मुझे अगली अगली धारा उन्नीस धारा मैंने आपको बता दी, ठीक है ना, उन्नीस धारा मैंने बता दी गलती से, धारा ये धारा मैंने उन्नीस बता दी, ठीक है ना। तो ये बेसिकली ऐसा है कि सीआरपीसी की धारा तीन सौ अड़तीस लागू नहीं, बस इतना ध्यान रखना, यानी अग्रिम जमानत नहीं होगी, ठीक है ना। और मेरे दिमाग में तीन सौ अड़तीस था कि अग्रिम जमानत लागू नहीं होगी, पर एकदम से आ गया वो तीन सौ धारा उन्नीस यानी तीन सौ साठ भी आ गई, तो मैंने इकट्ठा तीन सौ साठ, तीन सौ साठ यही कहता है कि परिवीक्षा का लाभ तभी दिया, मतलब परिवीक्षा का लाभ जो है तो यहाँ पहली बात तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन तभी दिया जाएगा अठारह साल से अधिक लागू नहीं हो, ठीक है ना, अधिक आयु के व्यक्ति को लागू नहीं होगा। यदि कोई भी अपराधी अठारह साल से ऊपर का है तो परिवीक्षा का लाभ नहीं, ऐसा ध्यान रखना, ऐसे लिख देना कि अपराधी अपराधी अठारह वर्ष से ऊपर का तो उसे परिवीक्षा का लाभ नहीं। ये होता है कि अगली धारा में पहुंच जाओ तो पुरानी धारा में मिक्स हो जाता है, है ना, ये एग्जाम में भी होता है, जैसे पढ़ाते पढ़ाते मुझे हो गया। चलिए धारा बीस इतनी कोई काम की धारा नहीं है, इतना छोड़ सकते हो। धारा इक्कीस अधिनियम सरकार का कर्तव्य बोलता है कि सरकार कर्तव्य है कि अधिनियम को प्रॉपर तरीके से लागू किया जा सके। धारा बाईस सद्भावनापूर्वक कार्यवाहियों के लिए संरक्षण, तेईस नियम बनाने की शक्ति, बात खत्म। अनुसूची इतनी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि उसमें बताया गया है कि कौन कौन से आईपीसी के तहत अपराध किए जाएंगे कि अधिनियम लागू होगा। तो ये आपका S T S C act यहां पर हो जाता है कंप्लीट।